नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। अमावस्या की तिथि बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। इस दिन किया गया कोई काम, प्रयोग, टोने टोटके तुरंत फलदायी होती है। जो काम आप इस दिन करते हैं उसका फल आपको तुरंत मिलता है। अगर आप अच्छे काम करेंगे तो इसका फल आपको अच्छा मिलेगा, अगर आप बुरे काम करते हैं तो इसका फल भी आपको तुरंत मिलता है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे अमावस्या पर कर डाले ये उपाय, एक रात में ही धन के भरने लगेंगे भंडार। अमावस्या पर करें ये काम, बन जाएंगे सारे बिगड़े काम। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। अमावस्या के दिन कई तरह के प्रयोग टोटके भी किए जाते हैं जिससे जीवन की विभिन्न समस्याओं का समाधान होता है। अमावस्या के दिन किस परेशानी के लिए क्या उपाय करना चाहिए मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, तो बने रहिए हमारे साथ और हम आपको अमावस्या के एक से बढ़कर एक उपाय बताएंगे ताकि आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक पाएगा अगर आप ये उपाय अमावस्या के दिन कर लिया तो। सबसे पहली बात, दरिद्रता दूर होती है और धन का आगमन होता है अगर आप अमावस्या के दिन सूर्य को अर्घ देने का काम करते हैं। इस दिन सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाएं और ठीक सूर्योदय के समय सूर्यदेव को ताजे जल से अर्घ दें। इससे दरिद्रता दूर होती है और धन का आगमन भी बढ़ता है। तो ये उपाय आप सुबह में सूर्योदय से पहले आप उठें और भगवान सूर्य को अर्घ दें, निश्चित रूप से आपकी दरिद्रता दूर होगी और धन आगमन के रास्ते भी आपके लिए खुल जाएंगे। समस्त प्रकार के संकटों का नाश। कभी-कभी आपके जीवन में कई तरह के संकट आते हैं, कभी ये आते हैं, कभी पैसे की कमी होती है, कभी आपको कोई परेशान करता है, कभी नौकरी में दिक्कत आ जाती है, तो किसी न किसी संकटों में आप फंसे रहते हैं। अगर ऐसी स्थिति आपके साथ भी बन रही है तो अमावस्या के दिन सायं के समय तुलसी के पौधे के समीप घी का दीपक जलाएं और एक सौ आठ या सत्ताईस परिक्रमा करें। इससे जीवन में सात्विकता आने के साथ ही समस्त प्रकार के संकटों का नाश भी होता है। इससे निश्चित रूप से आपके जीवन में जितने तरह के संकट है सारे संकट दूर हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका घर धन का भंडार हो जाए तो इसके लिए भी अमावस्या की तिथि काफी महत्वपूर्ण मानी जाती है। अमावस्या के दिन थोड़े से चावल को केसर से रंगकर दक्षिण मुखी शंख में डाल दें घी का दीपक जला करके कमल घट्टे की माला से महालक्ष्मी के मंत्र ओम श्रीम ओम श्रीम इस मंत्र का आपको कम से कम 11 माला का जाप करना है। इससे धन के भंडार आपके घर में हो जाएंगे। मंत्र काफ़ी आसान है और इसे जपने में भी आपको ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। अगर ये उपाय आप हर अमावस्या को करते हैं तो आप समझ लीजिए कि आपके घर में धन का भंडार होगा। इसके साथ साथ अमावस्या के दिन चींटियों को शक्कर मिला आटा खिलाएं, मछलियों को आटे की गोलियां खिलाएं और पक्षियों के लिए दाना पानी का भी इंतजाम करने से धन की कभी कमी नहीं रहती। साथ पितरों के साथ ही आपको देवी देवताओं की भी कृपा बनी रहती है। ये बहुत ही अच्छा उपाय है। जब भी आपको मौका मिले आप चींटी को चीनी और आटा मिला करके खिलाएं और मछली को जब भी आप किसी तालाब में जाते हैं, घूमने जाते हैं, तो साथ में थोड़ा आटा आप ले लीजिए, उसकी छोटी छोटी गोली बना करके आप मछली को खिलाएं और पंछी को आप दाना सुबह सुबह दें या दोपहर में दें। इससे निश्चित रूप से आपके पितृ आपके ऊपर प्रसन्न होंगे, देवी देवताओं की भी कृपा बनी रहेगी और धन की भी कमी आपके घर में नहीं रहेगी। अगर आपके ऊपर ग्रहों का प्रभाव अच्छा नहीं है, यानी कि आपके ऊपर दूषित ग्रहों की प्रभाव है, ग्रह आपके फेवर में नहीं है, तो दूषित ग्रहों की शांति के लिए अमावस्या के दिन राहु, केतु और शनि की शांति के उपाय भी किए जाते हैं। इसके लिए शनि मंदिर के बाहर बैठे भिखारियों, अपंगों, अशक्तों और गरीबों को वस्त्र, भोजन भेंट करें। इससे दूषित ग्रहों की शांति होती है। अगर ये चीज़ आप अमावस्या के दिन करते हैं और कम से कम आप सात या नौ अमावस्या के दिन ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से आपके जितने भी ग्रह आपके फेवर में नहीं है वो सारे ग्रह आपके अनुकूल हो जाएंगे और आपकी ग्रह की शांति भी हो जाएगी। काल सर्प दोष, इससे आपको कैसे मुक्ति मिलेगी? अक्सर आपने सुना होगा काल सर्प दोष के बारे में। काल सर्प दोष की वजह से जीवन भर अनेक प्रकार की मानसिक, दैहिक एवं भौतिक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और सफलता जीवन के अंतिम समय में प्राप्त होती है। इंसान को जीवन भर घर, बाहर, काम काज, स्वास्थ्य, परिवार, विवाह, कामयाबी, नौकरी, व्यवसाय आदि की परेशानियों का सामना करना पड़ता है अगर आपके कुंडली में काल सर्प दोष हैं। लेकिन इस दोष का निवारण भी आप अमावस्या के दिन काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना है, चांदी के नाग नागिन की पूजा करें और सफ़ेद पुष्पों के साथ इसे आप बहते जल में प्रवाहित करने से काल सर्प दोष, सर्प दोष आदि से मुक्ति मिल जाती है और आपके जीवन में जो भी संघर्ष है उससे भी आपको मुक्ति मिल जाती है।
मानसिक शांति। कभी-कभी आपके जीवन में शांति नहीं होती है। आपके पास पैसे हैं, धन है, दौलत है, लेकिन मानसिक शांति आपके पास नहीं है। तो जिन लोगों की जन्म कुंडली में चंद्रमा कमजोर होता है, वे अमावस्या के दिन गाय को दही और चावल खिलाएं। इससे मानसिक शांति प्राप्त होने के साथ चंद्र से जुड़े दोष भी समाप्त हो जाते हैं और असीम मानसिक शांति आपको मिलती है। अगर आपके जीवन में शांति नहीं होगी तो आप जीवन का आनंद नहीं ले पाएंगे। तो आप चाहते हैं कि आपको मानसिक शांति मिले तो जो उपाय मैंने आपको बताए हैं, ये उपाय आप अमावस्या की तिथि को कीजिए, निश्चित रूप से आपका दिमाग शांत हो जाएगा और आपको मानसिक शांति भी मिलेगी। अमावस्या के दिन पितृदोष भी दूर किए जाते हैं। तो पितृदोष अगर आपके जीवन में है तो किसी पवित्र नदी के किनारे योग पंडित से पितरों के निमित्त तर्पण और पिंडदान भी करवाएं, ये भी काफी महत्वपूर्ण होगा और आपके पितृदोष भी शांत हो जाएंगे। अब है कि माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए आप अमावस्या के तिथि को क्या करें। देखिए, माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अमावस्या की तिथि भी काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। मैंने आपको पहले भी बताई है कि इस दिन आप जो भी उपाय करते हैं उसका फल आपको तुरंत मिलता है। अगर आप बुरा काम करेंगे तो बुरा फल मिलेगा और अगर आप अच्छा काम करते हैं तो उसका अच्छा फल भी आपको तुरंत मिलता है। तो अमावस्या के दिन शाम को घर के ईशान कोण में गाय के घी का दीपक जलाएं। बत्ती में रुई के स्थान पर लाल रंग के धागे का प्रयोग करें। मौली है, कलावा है, किसी चीज़ का भी आप प्रयोग कर सकते हैं। संभव हो तो दीपक में केसर की एक दो पत्तियां भी डाल दें। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती है और घर में धन का आगमन बढ़ता है। इसके साथ साथ इस दिन आप एक उपाय और कर सकते हैं। इस दिन भगवान विष्णु के मंदिर में झंडा लगाना चाहिए। इससे व्यक्ति को भगवान विष्णु के साथ साथ माता लक्ष्मी की भी कृपा प्राप्त होती है। इसलिए धन लाभ के लिए अमावस्या के दिन पीली त्रिकोण आकृति की पताका विष्णु मंदिर में ऊंचाई वाले स्थान पर आप इस प्रकार लगाएं कि वो लगातार लहराता रहे तो आपका भाग्य शीघ्र ही चमक उठेगा। लगातार अस्थायी लाभ हेतु यह ध्यान रहे कि झंडा वहां लगा रहना चाहिए और उसे आप समय समय पर स्वयं बदल भी सकते हैं। ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। ये झंडा वाला उपाय आप करके देख लीजिए। इस अमावस्या के दिन आपको सात दिन के अंदर रिजल्ट समझ में आ जाएगा। सुख सौभाग्य में वृद्धि। कभी-कभी आपकी ज़िंदगी में धन होता है लेकिन फिर भी सुख की प्राप्ति नहीं होती है। आप सुखी नहीं रहते, मन हमेशा दुखी बना रहता है। तो अमावस्या के दिन आप महामृत्युंजय मंत्र का एक हजार आठ बार जप कर लीजिए। भगवान शिव का पंचामृत से अभिषेक करने से सुख सौभाग्य में वृद्धि होने के साथ साथ आर्थिक संकटों का भी समाधान होता है। साथ में जिन लोगों की विवाह नहीं हो पा रही है उनका विवाह भी होने के मार्ग प्रशस्त हो जाते हैं।
हर अमावस्या को गहरे गड्ढे या कुएं में एक चम्मच दूध आप डालें, इससे कार्यों में आ रही बाधाओं का निवारण होता है। आपके ज़िंदगी में अगर कोई बाधा आ जाती है, कोई काम की आप शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते ही बाधा आ जाती है, कोई न कोई कारण से आपके काम में बाधा अगर आते रहती है तो आप अमावस्या के दिन गहरे गड्ढे या कुएं में एक चम्मच दूध आप अवश्य डालें और ये चीज़ आप हर अमावस्या को करते रहें, आपके जीवन में कभी भी बाधा नहीं आएगी। अमावस्या पर दान का भी बहुत बड़ा महत्व होता है। अगर आप अमावस्या के दिन दान करते हैं तो दान का कई गुना ज़्यादा फल आपको मिलता है। इस दिन अलग-अलग चीज़ों का दान करके आप अपनी हर मनोकामनाओं को भी पूरी कर सकते हैं। तो ग्रह नक्षत्र की बाधा से मुक्ति के लिए काले तिल का आप दान करें। अगर आपकी ज़िंदगी में रोग हैं, आप हमेशा बीमार रहते हैं, आप चाहते हैं कि आपको कर्ज से मुक्ति मिल जाए, तो इसके लिए आप छोटा सा थोड़ा सा सोने का दान करें। पारिवारिक जीवन में खुशहाली के लिए आप पात्र सहित घी का दान करें। आपके जीवन में, आपके पारिवारिक जीवन में इतना खुशी होगी कि आपका घर लगेगा कि स्वयं धरती का स्वर्ग है। किसी भी प्रकार की बाधा से मुक्ति के लिए आप नमक का दान इस दिन करें, आपकी जो भी बाधा होगी उससे आपको मुक्ति मिल जाएगी। वंश वृद्धि और संतान की उन्नति के लिए आपको इस दिन चांदी का दान करना चाहिए। इससे आपके वंश में वृद्धि होती है और संतान की भी उन्नति होती है। अमावस्या के दिन मैंने आपको बताया है कि काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। इस दिन आप भगवान शनि को भी प्रसन्न कर सकते हैं। तो इस दिन शनि भगवान पर तेल चढ़ाना चमत्कारिक फल देने वाला होता है। यदि संभव हो तो इसके साथ ही आप काला तिल, काली उड़द, काले कपड़े का भी दान कर सकते हैं तथा शिव मंदिर में शिवलिंग पर काला तिल, दूध और जल चढ़ाने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है। अगर आप ये उपाय अमावस्या के दिन करते हैं तो निश्चित रूप से शनि का जो कुपित आपके ऊपर है वो भी खत्म हो जाएगी और शनि आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएंगे। रोग से मुक्ति। कभी-कभी आपके जीवन में हमेशा कुछ न कुछ लगा रहता है, कभी ये बीमारी तो कभी वो बीमारी, आप रोग से मुक्त नहीं हो पाते हैं। तो अगर आपकी ज़िंदगी में ऐसी समस्याएं हैं तो जो लोग रोगी है उसके लिए ये उपाय करना है। अमावस्या के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर नित्य कर्मों से निर्मित हो करके, पवित्र होकर के, जो व्यक्ति रोगी है उसके कपड़े से धागा निकाल करके रुई के साथ मिला करके उसकी बत्ती बना लें। फिर एक मिट्टी का दीपक लेकर के उसमें घी भरकर रुई और धागे की बत्ती लगाकर यह दीपक आप हनुमान जी के मंदिर में जलाएं और वहीं बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ भी करें।
इस उपाय से रोगी की तबीयत जल्द ही सुधरने लगती है और यह उपाय उसके बाद कम से कम आपको सात मंगलवार और शनिवार को भी नियमित रूप से करना चाहिए। आप ये उपाय करें, निश्चित रूप से आपके घर में अगर कोई रोगी है जिसका तबीयत नहीं सही हो पा रहा है, लाख कोशिश कर रहे हैं, डॉक्टर से दिखा रहे हैं, फिर भी तबीयत अगर नहीं सही हो पा रही है तो ये उपाय करके देखिए, आपके घर में जो भी रोग है, जो भी रोगी है, उससे निश्चित रूप से उसमें सुधार होगा। अगर आप बेरोजगार हैं तो क्या करें? कभी-कभी आपको नौकरी नहीं मिलती, काफ़ी प्रयास करते हैं, आप एजुकेटेड हैं, पढ़े लिखे हैं, फिर भी आपको नौकरी नहीं मिल पाती है। तो नौकरी पाने के लिए, बेरोजगारी दूर करने के लिए अमावस्या के दिन एक कागजी नींबू लेकर के शाम के समय उसके चार टुकड़े करके किसी भी चौराहे पर चुपचाप चारों दिशाओं में फेंक दें। इस उपाय से जल्दी ही बेरोजगारी की समस्याएं दूर हो जाती है और आपको नौकरी भी मिल जाती है। आर्थिक समस्याओं का समाधान। कभी-कभी आपके जीवन में पैसा आती है लेकिन टिकती नहीं है, हमेशा आर्थिक समस्याएं बनी रहती है। पैसा तो आता है लेकिन कभी बीमारी में तो कभी इस चीज़ में कभी उस चीज़ में खर्च हो जाती है। अगर यह स्थिति आपके जीवन में है तो अमावस्या की तिथि इसके लिए सबसे सटीक तिथि है जिस दिन आप खास उपाय करके आप अपने आर्थिक तंगी को दूर कर सकते हैं। तो अमावस्या की रात्रि में आठ बादाम और आठ काजल की डिबिया काले कपड़े में बांधकर सिंदूर में रखें। इससे शीघ्र ही आर्थिक समस्याओं का समाधान आपकी जिंदगी में हो जाता है। अस्थायी सफल सफलता हेतु कभी-कभी आपके जीवन में सक्सेस मिलता है, सफलता मिलती है, लेकिन ये सफलता अस्थायी नहीं रहती। कुछ दिनों के लिए सफलता आती है, फिर से आप असफल होने लगते हैं। तो इस चीज़ों से बचने के लिए, असफलता से बचने के लिए अमावस्या के दिन क्रोध, हिंसा, अनैतिक कार्य, मांस मदिरा का सेवन एवं स्त्री से शारीरिक संबंध, मैथुन कार्य आदि का निषेध बताया गया है। जीवन में अस्थायी सफलता हेतु इस दिन इन सभी कार्यों से आपको दूर रहना चाहिए। ये कार्य आप ना करें, खास करके अमावस्या के दिन, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। आकस्मिक विपदाओं से रक्षा। कभी-कभी आपके जीवन में अचानक से कोई समस्याएं आ जाती है जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। अचानक से ये समस्या आपके ज़िंदगी में आ पड़ती है, आपको समझ में नहीं आता कि ये समस्या कैसे आपके ज़िंदगी में आ गई। अगर ऐसी स्थिति है तो अमावस्या के दिन काले कुत्ते को सरसों तेल लगाकर रोटी खिलाएं। इससे न केवल दुश्मन शांत होते हैं वरन आकस्मिक विपदाओं से भी रक्षा होती है।
घर या बिजनेस को नज़र से बचाने के उपाय भी आप अमावस्या के दिन कर सकते हैं। देखिए, कभी-कभी अगर आपका घर अच्छा हो, सुंदर हो, तो घर में भी नज़र लग जाते हैं। कभी-कभी आपके बिजनेस व्यापार में भी नज़र लग जाता है। आपकी व्यापार अच्छी चल रही होती है और अचानक से व्यापार ठप पड़ जाती है। इसका मतलब किसी न किसी आदमी ने या किसी की किसी न किसी महिला ने आपके बिजनेस पर नज़र लगा दिया है। अगर ऐसी स्थिति है तो अमावस्या के दिन अपने घर के दरवाजे के ऊपर काले घोड़े की नाल को स्थापित करें। ध्यान रहे कि उसका मुंह ऊपर की ओर खुला रखें, लेकिन दुकान या अपने ऑफिस के दरवाजे पर अगर ये काले घोड़े की नाल लगाना हो तो उसका खुला मुंह नीचे की ओर रखें। इससे नज़र नहीं लगती और घर में अस्थायी सुख समृद्धि का भी निवास होता है। जो लोग गरीबी से त्रस्त हैं, संतान प्राप्ति नहीं हो पाती है, व्यवसाय शुरू होते ही ठप पड़ जाती है, इन लोगों को अमावस्या के दिन एक खास उपाय करना चाहिए। ऐसे लोग चांदी का छोटा सा पीपल बना करके आप दान करें। इससे सारे दुर्भाग्य, सारे दुर्योग आपके विनाश हो जाएंगे और आपके जीवन में सफलता आएगी, गरीबी भी दूर होगी, संतान की भी प्राप्ति होती है। तो आज मैंने आपको बताया कि अमावस्या के दिन क्या छोटा-छोटा उपाय करके अपनी जिंदगी की तमाम तरह की समस्याओं से आप मुक्ति पा सकते हैं और धन प्राप्ति के लिए क्या खास उपाय है ये भी मैंने आपको बताई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इन चीज़ों का लाभ लेकर के वो भी धनवान बन सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।